Hi guys, welcome back to the channel. कल हमने कैप्सूल का पार्ट टू देखा था, आज हम कैप्सूल का पार्ट थ्री देखेंगे। सो, चलो स्टार्ट करते हैं। टाइप ऑफ जिलेटिन मैंने बताया था, there are mainly two types of gelatin, means last video जब अपलोड किया था उसमें बताया था टाइप ऑफ जिलेटिन पे पूरा कवर किया था। सो, अब हम इन शॉर्ट देखेंगे आज टाइप ऑफ जिलेटिन में क्या है। टाइप ए जिलेटिन होता है एंड टाइप बी जिलेटिन होता है। टाइप ए जिलेटिन में क्या होता है, उसका एसिडिक नेचर होता है और टाइप बी जिलेटिन का बेसिक मीडियम होता है और बेसिक नेचर होता है। उसके बाद देखो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट मतलब क्या होता है कि कोई सब्सटेंस एक पीएच पे इटसेल्फ न्यूट्रलाइज हो जाता है, उसे बोलते हैं आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। सो एंड उसे और, और क्या बोल सकते हैं, isoelectric point means the net electrical charge becomes zero. तो जो टाइप ए जिलेटिन है उसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कितना है, नाइन है, मतलब वो नाइन पीएच पर न्यूट्रलाइज हो जाता है टाइप ए जिलेटिन। और उसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, पॉर्क स्किन बेस्ट एग्जाम्पल है टाइप ए जिलेटिन का। उसके बाद देखेंगे type B gelatin. Type B gelatin का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या है, seven point four point seven P H पर वो इटसेल्फ न्यूट्रलाइज हो जाता है। और उसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, बोन एंड काल्प स्किन, ये दोनों टाइप बी जिलेटिन के अंदर आते हैं। उसके बाद हमें देखना है एक new concept, that is the green bone gelatin. Green bone gelatin मतलब जो जिलेटिन है वो हम वेजिटेरियन जो एनिमल्स हैं उसके बोन से ऑब्टेन करते हैं, इसलिए हमें उसे क्या बोलते हैं, green bone gelatin. Green bone means कौन से एनिमल से वो बोन लिए जाते हैं, तो काउज बफेलो क्या खाते हैं, घास खाते हैं, वो मीट वगैरह नहीं खाते, फॉर वो फिर क्या हो गए, वेजिटेरियन हो गए। Therefore the gelatin obtain from this animal bones is known as the green bone gelatin. देखो ग्रीन बोन जिलेटिन किसके अंदर आता है, it is a type B gelatin, मतलब उसका नेचर क्या है, बेसिक नेचर है। उसके बाद देखो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या है, 5.5 टू 6 पीएच पर green bone gelatin itself neutralise हो जाता है। उसके बाद देखो इवैल्यूएशन टेस्ट फॉर जिलेटिन। अब हम इवैल्यूएशन टेस्ट देखेंगे। हर डोसेज फॉर्म के लिए मीन्स वो मैन्युफैक्चरिंग होने के बाद उसके लिए इवैल्यूएशन कैरिड आउट किए जाते हैं। टू टेक मीन्स चेक करते हैं हम कि वो परफेक्ट बना है या नहीं, उसके लिए क्या होता है, इवैल्यूएशन टेस्ट होता है। सो, हम जिलेटिन के लिए देखेंगे because gelatin is a major part of capsule. जब हम कोई भी कैप्सूल प्रिपेयर करते हैं तो उसका मेडिकामेंट किसमें फिल करते हैं, कैप एंड बॉडी, वो मेजरली किसका बना होता है, जिलेटिन का बना होता है, इसलिए जिलेटिन बहुत आईएमपी है। इसके लिए उसके इवैल्यूएशन देखो, Bloom strength. Bloom strength means what, कि जो जिलेटिन है उसकी कैपेसिटी कितनी है वो देखा जाता है, मीन्स उसकी स्ट्रेंथ चेक की जाती है, उसे बोलते हैं ब्लूम स्ट्रेंथ। ब्लूम स्ट्रेंथ में मेनली क्या किया जाता है मैं आपको शॉर्टली बताती हूँ। ब्लूम स्ट्रेंथ में एक बीकर में क्या करते हैं, जिलेटिन का सैंपल लेते हैं, उसे बॉईल करते हैं और उसके बाद उसे कूल कर लेते हैं और उसके ऊपर एक प्लंजर लेते हैं और उस पर वेट प्लेस करते हैं और वेट प्लेस करने के बाद उसे अंदर तक इंसर्ट करते हैं उस बीकर में जिलेटिन कंटेनिंग। तो उस टाइम देखते हैं कि वो प्लंजर जैसे डीप नीचे नीचे जाता है वो जिलेटिन को ब्रेक कर रहा है या नहीं। वो जिलेटिन को ब्रेक नहीं करना चाहिए तो उसकी हो गई स्ट्रेंथ, मीन्स जिलेटिन उसे जिलेटिन टूट नहीं रहा है जब वो नीचे नीचे प्लंजर जा रहा है, बस उसकी क्या हो गई, स्ट्रेंथ ऑफ जिलेटिन हो गई। उसे बोलते हैं Bloom test. Bloom test is majorly carried out to check the strength of gelatin. मैंने बहुत क्वेश्चन पेपर देखे हैं, उसमें पूछा जाता है कि in which dosage form the Bloom test is carried out, तो कैप्सूल में ब्लूम टेस्ट कैरिड आउट की जाती है। और उसके बाद एक पॉइंट देखो कि मैक्सिमम ब्लूम स्ट्रेंथ किस में प्रेजेंट होती है, जो पॉर्क स्किन होती है उसमें क्या होता है, मैक्सिमम ब्लूम स्ट्रेंथ प्रेजेंट होती है पॉर्क स्किन में। एग्जाम में पूछा जाता है कि मैक्सिमम ब्लूम स्ट्रेंथ किस में होती है, तो पॉर्क स्किन में। पॉर्क स्किन जो है वो कैसी होती है, हार्ड इन नेचर होती है, उसके कारण उसकी ब्लूम स्ट्रेंथ कैसी होती है, अच्छी होती है। उसके बाद देखो second evaluation parameter that is the viscosity. Viscosity भी एक मेजर पैरामीटर है, उसे भी इवैल्यूएट करना होता है। सो, हमें पता है विस्कोसिटी किससे मेजर करते हैं, डिफरेंट विस्कोमीटर्स अवेलेबल है टू चेक द विस्कोसिटी। तो हम जिलेटिन की विस्कोसिटी किस विस्कोमीटर से चेक करते हैं, cup and bob viscometer. Okay, so मुझे एक बताना है।